आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में कह रहा है कि ना P एंड Q दो वेक्टर है, ठीक है, जिसका मैग्नीट्यूड का डिफरेंस जो हमारा मैग्नीट्यूड का डिफरेंस कितना है हमारा वन, और बोल रहा है कि ना जो मैग्नीट्यूड हमारा रिजल्टेंट जो बन रहा है ना हमारा, जैसे ये P एंड Q दो वेक्टर है, हम लोग को देख सकते हैं यहाँ पे, ये P और Q का वेक्टर है हमारा, डायरेक्शन दिखा दिया मैंने आपको, ये मेरा वो दोनों का रिजल्टेंट है, ठीक है, ये दोनों का रिजल्टेंट है। वो जो एंगल बना रहा है विथ P, P के साथ जो एंगल बना रहा है, मतलब थीटा जो है हमारा वो कितना है, tan इनवर्स थ्री बाई फोर। मतलब कहने का मतलब हो गया कि ना जो थीटा की जो वैल्यू हमारी, ठीक है, वो कितनी है, tan इनवर्स, tan इनवर्स कितना हमारा थ्री बाई फोर, ठीक है। और हम लोग को फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है कि ना angle between P and Q कितना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप कि ना ये अगर Q वेक्टर है हमारा, ये मेरा Q वेक्टर है, तो ये भी मेरा कितना होगा, ये भी मेरा Q वेक्टर होगा, ठीक है, ये भी मेरा कितना होगा, Q वेक्टर होगा, ठीक है, Q वेक्टर होगा। तो हम लोग देख के बता सकते हैं कि ना ये हमारा, ये हमारा कितना हो गया, इसका जो डिस्टेंस होगा हमारा उसको हम लोग मान लेते हैं मॉड पी, ठीक है, और इसका डिस्टेंस को हम लोग मान लेते हैं मॉड क्यू, ठीक है, और इसका डिस्टेंस को हम लोग मान लेते हैं मॉड आर, ठीक है। तो हमारा जो मॉड पी या मॉड क्यू जो है सब है, तो हम लोग यहाँ से देख के बता सकते हैं कि tan थीटा हमारा, tan थीटा कितना होगा, mod Q, mod Q divided by mod P कह सकते हैं हम लोग, ठीक है, मॉड पी कह सकते हैं, ठीक है। तो ना यहाँ से हम लोग का एक यहाँ से रिलेशन आ जाएगा हमारा, यहाँ से तो हमारा एक रिलेशन आ गया है, tan थीटा हमारा कितना आया three by three by four. तो हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि ना जो हमारा क्यू है हमारा, मॉड क्यू जो है हमारा, वो हमारा कितना है, मॉड क्यू की वैल्यू थ्री है एंड मॉड पी की जो वैल्यू हमारी वो हमारी कितनी है, वो हमारा दिया हुआ है यहाँ पे फोर, ठीक है। ये हमारा फोर हो गया, ये हमारा क्यू हमारा थ्री हो गया। मतलब एक्चुअल वैल्यू नहीं बता रहा हूँ मैं, मैं मत बता रहा हूँ कि ना इस प्रोपोर्शन में होगा, ठीक है, इस प्रोपोर्शनेट रेशियो में होगा, ठीक है। तो ये अगर हम थ्री है तो ये मेरा फोर है, तो हम लोग उस हिसाब से, उस प्रोपोर्शनेट के हिसाब से हम लोग रिजल्टेंट निकाल सकते हैं। तो रिजल्टेंट हमारा क्या होता है, रिजल्टेंट हो जाएगा हमारा, इसका होता है मेरा मॉड पी स्क्वायर, ठीक है। रिजल्टेंट हमारा क्या होता है यहाँ पे, तो रिजल्टेंट का मॉड कितना आ जाएगा मेरा, मतलब कि ना रिजल्टेंट बेसिकली है क्या मेरा, हाइपोटेनियस है। तो हाइपोटेनियस क्या होता है मेरा, perpendicular square plus base square. तो perpendicular square plus base square कितना हो जाएगा, थ्री स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी फाइव, ठीक है। तो मॉड आर आ गया हमारा कितना, फाइव। अब हम लोग को पता है कि ना वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन क्या कहता है, vector, vector law of addition कहता है हमें, वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन, ठीक है। इसका एक फॉर्मूला होता है, वो बता दे रहा हूँ मैं आपको कि ना मॉड आर जो होगा मेरा, मॉड आर की वैल्यू, मॉड आर स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, mod P square plus mod मॉड क्यू स्क्वायर, ठीक है, plus mod Q square plus two mod P mod P into mod Q into cos theta, ठीक है। और ये जो ये कॉस अल्फ़ा लिखता हूँ मैं, क्योंकि यहाँ जो हमारा एंगल है ना, ये जो एंगल है हमारा, वो बेसिकली पी एंड क्यू के बीच का एंगल को कहते हैं हम लोग, पी एंड क्यू के बीच का एंगल है, ठीक है, ये दोनों के बीच का एंगल है, इसलिए मैंने इसके अल्फ़ा लिख रहा हूँ। ये जो अल्फ़ा लिख रहा हूँ मैं, ये अल्फ़ा बेसिकली ये एंगल है, ठीक है, ये अल्फ़ा मेरा ये वाला एंगल है। यहाँ से अगर मैं यहाँ तक का एंगल लिखूँ ना, तो ये पूरे होल एंगल को हमें अल्फ़ा बोल रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो या फिर हम लोग इसको एक्सटेंड करेंगे तो ये जो एंगल है हमारा, ये अल्फ़ा है, ठीक है, ये अल्फ़ा है मेरा। तो इसकी वैल्यू हमें कैलकुलेट भी करनी है, इसी की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, वो हमारा कॉस अल्फ़ा हो गया। तो हम लोग मॉड आर, मॉड आर हमारा पता है, मॉड आर कितना है हमारा, फाइव का स्क्वायर, तो हो जाएगा मेरा फाइव स्क्वायर, और पी का स्क्वायर कितना, मतलब थ्री का स्क्वायर, ठीक है, three square plus four square plus two into two into three into four into cos alpha into cos alpha. तो यहाँ से देख सकते हैं हम लोग कि ना ये कितना हो जाएगा मेरा थ्री स्क्वायर, ये हो जाएगा मेरा ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा मेरा nine plus sixteen, nine plus sixteen plus four three twelve, twelve two twenty four, twenty four cos alpha, cos alpha, ठीक है। तो सिक्सटीन प्लस नाइन कितना होता है बेसिकली ट्वेंटी फाइव होता है, तो ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव कैंसिल हो जाएगा, तो ट्वेंटी फोर कॉस अल्फ़ा जो हमारा उसकी वैल्यू कितनी हो गई, ज़ीरो हो गई। या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि ना जो अल्फ़ा होगा हमारा वो बेसिकली क्या होगा, नाइन्टी डिग्री होगा, ठीक है। ये हमारा अल्फ़ा जो होगा मेरा, मतलब पी एंड क्यू के बीच का जो एंगल होगा हमारा, वो हमारा कैलकुलेट हो गया, उसकी वैल्यू कितनी आ गई, नाइन्टी डिग्री है। मेरा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का नाइन्टी डिग्री, मतलब ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।